अजिए निउस्ट्रिक से बात करने के लिए शुक्रिया जिस दिन आपके साथ मार पिट हुई उसे थोड़े देर पहले ही हम आपके साथ थे इंचा हो गया अशिए पहला सवाल आपसे यही है अभी ही जो है हमने जो है देश के अलग-अलग जो दिल्ली के बिल्कुल हाट में है और आपके साथ इस तरिके की हुई है क्या कोई आपको पैट्रिटि समझ में आ रहा है या फिर आपको कुछ लग रहा है कि एक एक पूसेज को जान मुझ के जो है एक अटैक किया रहा है obviously campuses में जो लगातार हो रहा है वही एक रवीवार का बात था जब जामिया मिला इस रामिया में दिल्ली पुलिस खुश के एक तरीके की मतलब बरबरता दिखाई टीर गैस वहाँ पे यूज किया गया उसके बाद लाठी चार्ज हो इस्टूडेंट्स को लगातार वहाँ से उसके बाद हॉस्टिल में विक्ट किया गया उसका अभी तक उसका भी अभी तक कुछ वैसे कारवाई नहीं की गई है इंक्वाईरीज एमेचरडी ने कहीं पर भी प्रोयक्टिवनेस नहीं दिखाया है उसके बाद लगातार एम्यू में ये चीज़े हुई है और कल की परसों की जो बात है जे एन्यू में हमने जो देखा अटैक इसमें बहुत अच्छे तरीके से समझ में आती है कि जो जिस इस गवर्मेंट ये सरकार के खिलाफ की नीतियों के खिलाफ अगर आवाज उट रहे हैं तब ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि कहीं न कहीं वो सारे अंदोलन को दबाया जाया और उसके लिए एक अटैक इस तरीके से कर रहे हैं कि उस संस्थान के उपर जो एक है कि उसकी सं लोग तोड मरोड के रख दे और वोही जेन्यू के साथ करने की पूरी पूरी फिर से कोशिश की गई है लेकिन जिस तरीके से हम इस चीज को देखते हैं कि जेन्यू में अचानक से ये चीज क्यों की गई उसका कॉंटेक्स क्या था जेन्यू पिछले 70 दिन से एक लड़ाई लड़ रही थी और लड़ाई क्या था कि हम चाहते कि हमारी जो सिक्षा हो वो सस्ती हो हमारी जो सिक्षा हो वो सबके लिए समान हो फ्री हो और हर तरीके के लोग आके इस संस्थान में पड़ पैर उसी की लड़ाई जेन्यू स्टूडेंट्स यूनियन लड़ रही थी और इ उस दिन सारे चारो ओफिस बेरनेक लेटर ओफिशिली लिखा भी था वाइस चैंसलर को ये बोलते हुए कि आप हमसे बात कीजे और इस क्राइसिस को खतम कीजे तेईस डिसंबर की बात है जब हाई कोट ने खुद बोला था वाइस चैंसलर को हाई कोट में वेकेशन से पहले कि आप इस तरीके से कोट को हर दिन इंटर्वेन करने के लिए नहीं बोल सकते हैं आपको स्टूरेंट्स के साथ बात चीत में जानी पड़ेगी लेकिन उसके बावजूद आज हो गई है साथ तारिक लेकिन वाइस चैंसलर ने अभी तक कुछ बात नहीं किया है तो हमें सम कि एक तरीके का प्रोपगेंड़ा अलग-अलग सोचल मेडिया प्लेटफॉर्म से सारी चीजहों पर चल रहा है जब हम आपसे जब प्रोटेस्ट आगे कावर कर रहे थे तो एक पोस्टर हमने बहुत इंटरस्टिंग देखा था उस पोस्टर में लिखा हुआ था वेन जे है यह तो है ही क्योंकि आप देखिए जिस दिन 28 अक्टोबर में जेन्यू ने आयाचे मीटिंग को बात की और उसके बाद बोला कि सिक्षा सबका अधिकार है और हमने बार बार इस बात को सामने रखा कि जो हमारी पब्लिक एडूकेशन है इसको सेफ करने की जरूरत है 2019 मे लोगों को मिला वो सबसे पहले आयाटी और एम से मिला और उसके बाद हमने देखा किस तरीके से एमेचारडी ने आयाटी का जो एम्टेक का फीज बढ़ाया गया तो उसको रोल बैक किया और यही डर सरकार को भी है कि जेन्यू ने जो आवाज उठाई है आज पूरा आज अगर हम नुजपेपर को देखते हैं तो एक चीज हम ने पा रहे हैं कि बाकी सारी चीजें तो ठीक है कि एक्टिविस्त थे वीविपी के आउट्साइडर से बाकी लोग थे लेकिन हम यह भी पा रहे हैं कि चीफ प्रॉक्टर जो है वो जेन्यू के वो भी इस इंसाम में कहीं उसको उक्सा रहे थे और जबकि उनकी मिदारी दूसरी बनती है कि वो जो है स्टूडिन्स को प्रटेक्ट करें अब कैसे इसको कैसे समझे हैं अगर आप पता पाएं तो प्रॉक्टरल एंक्वाइरी में किस का नाम जा रहा है हर वक्त इस एफायर में भी इतना शरम नहीं है वाइस चैंसलर एड्मिनिस्टरेशन को जब सर्कुलेट वीडियो एवीवीप के एक्टिविस का हुआ था कि वो लोग जाके काउंसिलर्स के जे इन्वेस्ट के काउं पैनिक थे इसलिए हमने लोगों को बोला था कि आप हाथ में एसीड रखिये आप हाथ में जो चाहे लाठी डंडा आइरन रॉड रखिये ये वीवीप के लोग बोल रहे हैं साथ-साथ जो चीफ प्रॉक्टर वो कई सरे वाटसेप ग्रूप्स में पाया गया है उनको एड रिमनाग बात है कि वाइस चैन्सिलर इस बात को कॉंसिडरेशन में नहीं लेके कि अटाक हुआ है इस बात पर बुदादा इंटरेस्ट है कि लेफ्ट के लोगों ने अटाक किया है उसके बाद उसमें जो फोटो सरकुलेट हुई है वो जो फेस है वो मेरे ही स्कूल से है वेस्टेशन सेंटर में पीजडी कर रहे हैं जिन्होंने एक एक एक्टिविस्ट को मारा था और उसका वीडियो सर्कुलेट हुआ है उसके साथ उनका वाइस चैंसिलर के एक पूछ रूदूर पूराना फोटो भी है तो वह एक जानी मानी पहचानी एवीवीबी के चीजे हम लोगों को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ रही है कि पूरा एक और्गनाइजड अटाक था कि जेनु का नाम फिर से बदनाम करने के लिए और कहीं न कहीं वाइस चैंसिलर को मतलब प्रसाशन को तो रिस्पॉंसिब्ली लेनी होगी लेकिन वाइस चैंसिलर और जो चीफ प्रॉक्टर इनका इमीडियेट में चार्डी को यह समझना पड़ेगा अभी इंडियन एक्स्प्रस का भी रिपोर्टिंग आया है और वाइस चैंसिलर ने खुद इंटर्व्यू आउटलुक को दिया है जापे में चार्डी ने बोला है मिलके रेजिस्टर रेक्टर और अड्मिनिस्ट्रेशन से कि आपने जो भी केसिस की है और जो भी है उसको आप लोग वापस लीजिए और जो बार बार बोल रहा है कि आप स्टूरेंट्स में मत यह चीज कीजिए आप नहीं कर सकते और इमेचार्डी ने पॉजिटिव लाइट बोला है वाइ वाइस चैंसलर के बिना होगी इस वाइस चैंसलर की रिमूवल के बाद ही होगी नहीं शुरूआत और साथ-साथ-मेचार्डी इमेडिएटली हम लोग इनका इस्तफा मांग रहे है वाइस चैंसलर का और चीफ प्रॉक्टर का भी कि क्यों की इन्होंने इंस्टिगेट क्य और चीफ यार उनकी बात कहीं जारी है उनकी बात मतलब हम सुन रहे हैं तो एक तरफ तो ग्रेह मंतरी यह कह रहे हैं कि आपका जो है अम जो है एक प्रोब ओर कर दीया डेली प्लीस के कंट्रोल में और एक तरफ जो है आप लोगों के उपर फाई-ार सो रहे हैं इन इस करने के बाद एक टेलीफोनी कॉंवरसेशन हुआ था बातचीत हुई थी पौने चार बजे के करीब मेरे खुद का जहां पे उन्होंने बोला था नहीं केमपस में सब कुछ ठीक है हम लोग ने सब कुछ समाल लिया है जब यह बोला गया था तो सारे छे बजे कैसे गुंडे उसके और कहीं से भी आके उन्होंने कैसे नकाब भेन के हम लोगे के उपर अटैक चलाया और यह सब चीज में अगर अभी होम मिनिस्ट्री आके अचानक से बोल रहा है कि नहीं नहीं इनक्वारी कर दो बात है कि होम मिनिस्ट्री अगर यह समझ रहा है कि इनक्वारी करने क रहे हैं कि जो है सिर्फ एड्मिस्टेशन ब्लॉक पे ही हम लोगों को इजाज़त है क्योंकि हाई कोड निका है उसके लावा हम कहीं पर नहीं जा सकते हैं इसमें कितना आप देखिए बट हमने भी इंफॉर्म किया था और दिल्ली पुलिस के सिविल ड्रेस में लोग ऑल्रे जाने तो वाहरे को इसके के लिए बाहरे ओंड निया जा रहा है जएनू में टो में फिसको दिया जाता है हमें बहृत अच्छे से पता है सिर्फ बाहरे जोगों के ऐसी मजबूरी थी कै जाना कि एसी जगह घए बिक ऍंव कि सम्माइक घॉटन से बहुत ज्यादा हो मैं इ तो इस Chief Proctor के साथ नहीं हो सकता, इस Vice Chancellor के साथ नहीं हो सकता और साथ-चाथ इत होम मिनिस्टी में तभी हमारा विश्वास होगा और MHRD में जब वो इमेडरी इनका रिमूवल करेंगे अशी हम आपके बहतर स्वास्ते की काम ना करते हैं उम्मीद करते हैं कि आप जल्डी ठीक हो के कैंपस में लोटेंगी न्यूश क्लिक से बात करने के लिए शुक्रिया शुक्रिया